नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं yes bank के बारे में और साथ ही साथ बात करेंगे suzlon एनर्जी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, suzlon एनर्जी जो कि एक अभी पेनी शेयर बना हुआ है, लेकिन इसके पीछे की जो एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, ये शेयर आपको आने वाले टाइम में एक मल्टीबैगर बनता हुआ दिखाई दे सकता है। उसके पीछे की जो सबसे बड़ी वजह है वो आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। इसी के साथ yes bank के अंदर आज आपको एक फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिली है और इसमें आने वाले टाइम में आपको क्या स्ट्रेटेजी अपनाना चाहिए, यदि आपने yes bank के शेयर्स को खरीद रखा है या फिर आप खरीदने का मन बना रहे हैं, तो सारी चीज़ों को आज डिटेल में हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। उसके पहले यदि आप फ्री में डीमेट अकाउंट को ओपन करना चाहते हैं जिसमें कोई एएमसी चार्जेस नहीं लगे, तो आप अब स्टॉक्स का डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब स्टॉक्स का डीमेट अकाउंट एक फ्री सिंपल और यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे अच्छे यूनिक फीचर्स भी देखने को मिलेंगे ट्रेडिंग के पर्पज़ के हिसाब से। तो आप अभी अब स्टॉक्स का फ्री डीमेट अकाउंट ओपन करें, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से आप उसे डाउन अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं yes bank के आज के कारोबार के बारे में। yes bank ने आज एक फ्लैट क्लोजिंग दी है, सत्रह सोलह रुपये दस पैसे पर यह क्लोज हुआ है, सोलह रुपये दस पैसे पर ही यह ओपन हुआ था। फिर इसने सोलह रुपये पैंतीस पैसे का हाई बनाया, उसके बाद में ये वापस सोलह रुपये पाँच पैसे के लो में चला गया और इसने जो एक क्लोजिंग दी है वो सोलह रुपये दस पैसे की क्लोजिंग दी है। और इसकी एक फ्लैट क्लोजिंग की सबसे बड़ी वजह है बैंक निफ्टी। जी हाँ दोस्तों, बैंक निफ्टी में आज आपको काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला है। बैंक निफ्टी आज सैंतीस हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये का उसने हाई बनाया, लेकिन इसकी भी अगर क्लोजिंग की बात करें तो बैंक निफ्टी के अंदर भी आपको एक फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिली है, क्योंकि एक सेशन के बाद में यहाँ पर बैंक निफ्टी के अंदर प्रॉफिट बुकिंग होना स्टार्ट हो गई थी, जिसके कारण से करेक्शन वापस आ गया था और जो यहाँ पर हाई बनाया था बैंक निफ्टी ने वो वापस आपको एक फ्लैट क्लोजिंग बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिली है। उसका सीधा सीधा इंपैक्ट आपको yes bank के अंदर भी देखने को मिला है। लेकिन अगर वॉल्यूम बेस में काम की बात करूं तो वॉल्यूम बेस काम आज yes bank के अंदर काफ़ी अच्छा हुआ है। यदि आप देखेंगे तो एक करोड़ बत्तीस लाख पैंतीस हज़ार की क्वांटिटी ट्रेड हुई है एनएसई के अंदर और 59 लाख, जी हाँ दोस्तों, उनसठ लाख क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है। यानी कि अगर परसेंटेज ऑफ डिलीवरेबल क्वांटिटी की मैं बात करूं तो 45% डिलीवरेबल बेस काम यहां पर एनएसई के अंदर आज हुआ है। इसी के साथ में सॉरी बीएसई के अंदर हुआ है। और इसी के साथ में अगर एनएसई की बात करूँ तो एनएसई के अंदर छः करोड़ बानवे लाख सतहत्तर हज़ार क्वांटिटी आज एनएसई के अंदर ट्रेड हुई है और लगभग तीन करोड़ क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है। यानी कि आप इसी से समझ सकते हैं कि डिलीवरेबल बेस काम कितना ज़्यादा हो रहा है yes bank के अंदर। उस, उसके पीछे की जो वजह है वो वजह है कि yes bank को एक अवार्ड से सम्मानित किया गया है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं booster dose for Yes Bank CPD rates A leadership band achieves environmental management system certification for eighth year. जी हाँ दोस्तों, आठवें साल ये अवार्ड YES Bank को मिला है और ये काफ़ी बड़ी बात है किसी भी बैंक को जहां पर उसके उसको लेकर पूरे मार्केट में नेगेटिव न्यूज़ आ रही है, उसी को लेकर उसे एक अवार्ड मिलना बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। इसी के साथ अगर आप देखेंगे तो Yes Bank continuously fund raising से रिलेटेड या फिर अपने कस्टमर्स के ट्रस्ट जीतने से रिलेटेड सारी एक्टिविटीज़ यहाँ पर अपना रहा है, जिसके कारण आपको आने वाले टाइम में yes bank के काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। और उसी के साथ फाइनेंस मिनिस्टर ने यहाँ पर प्राइवेट बैंकों को एक और यहाँ पर बहुत अच्छा बेनिफिट दे दिया है। अब प्राइवेट बैंक भी जो गवर्नमेंट बैंक रिलेटेड ट्रांजैक्शन रहते हैं, अब उन्हें प्राइवेट बैंक भी कर कर पाएगा, चाहे उसकी मैं बात करूँ पेंशन की या फिर किसी और सर्विसेज की। तो जो सर्विसेज पहले सिर्फ गवर्नमेंट बैंक के प्रोवाइड कर सकती थी, अब यहाँ पर प्राइवेट बैंक के भी प्रोवाइड कर पाएगी, तो उससे भी काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है यहाँ पर yes bank को। इसी के साथ नेक्स्ट हम बात करते हैं suzlon एनर्जी की। तो suzlon एनर्जी में आज आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न देखने को मिले हैं, लगभग पाँच परसेंट की तेज़ी आपको suzlon के अंदर भी देखने को मिली है। और suzlon के एनर्जी के अंदर जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक पेनी शेयर है, यदि आप इसे यहाँ से खरीदते हैं तो आपको यहाँ पर इसका लॉन्ग टर्म का माइंडसेट करके चलना चाहिए, क्योंकि आने वाले टाइम में suzlon एनर्जी के अंदर काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क लेवल ज़्यादा है। फिर भी अगर आप यहाँ पर काफ़ी अच्छे रिटर्न्स के बारे में अगर मैं बात करूँ, काफ़ी ज़्यादा रिटर्न्स आप अर्न करना चाहते हैं तो थोड़ी सी रिस्क आपको यहाँ पर लेकर चलना पड़ेगा। लेकिन इसी के साथ suzlon एनर्जी के अंदर वॉल्यूम बेस्ड काम काफ़ी अच्छा हो रहा है। यदि आप देखेंगे तो आज चार करोड़ क्वांटिटी ट्रेड हुई है suzlon एनर्जी के अंदर। कल के कंपैरिजन में थोड़ी सी क्वांटिटी यहाँ पर कम है, लेकिन अगर मैं बात करूँ तो करोड़्स में क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड हो रही है, क्वांटिटी ट्रेड हो रही है, जिसके कारण ये शेयर्स काफ़ी अच्छे रिटर्न भी दे रहा है। और अगर मैं suzlon एनर्जी के फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में बात करूं तो suzlon एनर्जी एक स्मॉल कैप कंपनी है और इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। अगर मैं इसके लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट की बात करूं तो लास्ट क्वार्टर में इसने अपनी टोटल इनकम 959 करोड़ की बुक करी थी, जो कि लास्ट सेकेंड क्वार्टर के कंपेयर में 30 परसेंट ज़्यादा थी। और अगर मैं इसके लास्ट ईयर के थर्ड क्वार्टर से कंपेयर करूं तो उसके कंपेयर में भी 42 परसेंट यहाँ पर काफ़ी नेट प्रॉफिट आप टोटल इनकम आपको ज़्यादा देखने को मिली थी। लेकिन अगर ओवरऑल इसके नेट प्रॉफिट की बात करूँ तो इसका नेट प्रॉफिट 111 करोड़ के लॉस में आपको दिख रहा है, माइनस में आपको दिख रहा है। लेकिन उम्मीद लगाई जा रही है कि आने वाले टाइम में आपको ये लॉस भी काफ़ी हद तक रिकवर होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो यदि आप suzlon एनर्जी या फिर yes bank के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का मन बना रहे हैं तो ये दोनों शेयर्स काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको दे सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर लॉन्ग टर्म का माइंडसेट करके चलना है। और किसी भी शेयर्स को खरीदने और बेचने के पहले आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट कर लेना है, उसी के बाद में उसे खरीदना या बेचना है।